नमस्कार शिक्षक साथियों, कल 10 तारीख है और शुक्रवार का दिन है। कल हम लोग सचिवालय जाएंगे और मौजूदा जो शेड्यूल है उसी शेड्यूल पे हम लोग काउंसलिंग कराने का प्रयास कर रहे हैं। शिक्षा विभाग भी मौजूदा शेड्यूल पे काउंसलिंग कराने का प्रयास कर रही है। निर्वाचन आयोग को पत्र लिखा गया है, मैं समझता हूं कि कल शायद उसका जवाब आए। खैर, कल ये सारी मुद्दा को लेके हम लोग सचिवालय में जाना है और कई शिक्षक साथी को मैं सूचित करना चाहता हूं कि कई लोगों का नियोजन हो गया है, चयन हो गया है, लेकिन उनका नियोजन इकाई में विवादित स्थिति हो गई है। उनका डीओ और डीपीओ कैंसिल करने के लिए सचिवालय को अनुशंसा कर दिया है। एक कई तरह का मामला है, बांका का, पूर्णिया का और कई जगह का। तो इस संबंध में अमरेंद्र सर से हमारी बात हुई है। उन्होंने कहा है कि थर्ड राउंड काउंसलिंग के पहले जो भी समस्याएं हैं उसको सॉल्व कर लिया जाएगा। यदि नियोजन इकाई में नियोजन जो हुआ है उनको बचाने का प्रयास किया जाएगा। यदि ज़्यादा समस्या नहीं होगी तो उनका नियोजन को बचाया जाएगा। यदि ज़्यादा समस्या होगा तो उसको थर्ड राउंड के पहले उसको रद्द किया जाएगा कि ताकि आप लोग थर्ड राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकें। तो ये जो भी समस्या है, पूरे दिन जो मुझे फ़ोन करते आए हैं, मैं किसी कारणवश फ़ोन नहीं उठा पाया हूँ, उन सभी शिक्षक साथियों को सूचित किया जाता है कि कल आप एक शॉर्ट आवेदन लिख के लेके आएँ ताकि पदाधिकारी को अच्छे से समझ में बात आए। लिमिट शब्दों का चयन करें, उसी में पदाधिकारी समझ जाए उतना ही संवाद लिखें आवेदन में, वो अभ्यर्थी पहुंचे। और जो भी जिनको कल सचिवालय आना है, थर्ड राउंड की काउंसलिंग के लिए परेशान है, वह भी अभ्यर्थी आ सकते हैं जो पटना के आसपास में रहते हैं, ताकि माननीय प्रधान सचिव को आप जो भी समस्याएं हैं आप बता सकें। तो जो सबसे क्रिटिकल मामला है कि जिनका नियोजन हो गया है और किसी कारणवश उनका मामला फंस रहा है, वो अभ्यर्थी तो बिल्कुल कल पहुंचे, क्योंकि हो सकता है कि मौजूदा शेड्यूल पे ही काउंसलिंग हो, तो उस परिस्थिति में आपका मामला फंसा का फंसा रह जाएगा और काउंसलिंग हो जाएगी, बाद में आपकी रद्द होगी तो आप कहीं का नहीं रहेंगे। तो वो सब जितने भी साथी हैं जो मुझे फ़ोन कर रहे हैं, सभी से तो बात नहीं हो पाया हमारा व्यस्तता रहने के कारण, तो सब साथी बिना मुझे फ़ोन किए हुए साढ़े तीन बजे कल सचिवालय में आए और जो भी समस्या है माननीय प्रधान सचिव के पास, अमरेंद्र सर के पास रखा जाएगा, उनका समस्या को सॉल्व कराया जाएगा। बाकी मौजूदा शेड्यूल पे हम लोग काउंसलिंग कराने का प्रयास कर रहे हैं। यदि मौजूदा शेड्यूल पे काउंसलिंग नहीं भी होगी तो 10 से 15 दिन का डिले होगा और दिसंबर में ही हम लोग जो काउंसलिंग का जो शेड्यूल हम लोग जारी कराएंगे। अलग बात है कि दिसंबर जनवरी में काउंसलिंग हो, हम लोग दिसंबर में ही प्रयास करेंगे कि पाँच दिन सात दिन के अंदर शेड्यूल निकल जाए, यदि ये मामला सॉल्व नहीं होता है तो। लेकिन फिलहाल जो मौजूदा शेड्यूल है उसी शेड्यूल पे हम लोग काम कर रहे हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद। यह मैसेज सभी ग्रुप में डाल दें ताकि कोई भी अभ्यर्थी छूट ना जाए। बहुत बहुत धन्यवाद।